शालोम प्रियो, आप सबको Masih Network चैनल में फिर से स्वागत है।
क्या कारण है कि एक मसीह विश्वासी प्रार्थना नहीं करता? प्रियो, बहुत से मसीह लोग प्रार्थना नहीं करते। ये बहुत स्पष्ट है कि अगर हम प्रार्थना लगातार करेंगे तो हम अधिक मात्रा में परमेश्वर की सामर्थ को पा सकते हैं और परमेश्वर के वचन की गुप्त बातों को ज़्यादा से ज़्यादा जान पाएंगे। अक्सर मसीह लोग प्रार्थना न कर पाने का पांच वजह मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ। पहला कारण है डेविल यानी शैतान। प्रार्थनाहीन मनुष्य से सबसे अधिक लाभ शैतान को होता है, क्योंकि परमेश्वर चाहते हैं कि हम प्रार्थना करें और उसने हमें सृष्टि भी इसीलिए किया है कि हम उससे बात भी करें। इस कारण वो हमारे पिता हैं और हम उनकी संतान। इसलिए शैतान नहीं चाहता कि हम परमेश्वर से प्रार्थना करें। यदि आप दानियल की किताब में छः अध्याय उसका दस पद को पढ़े, उसमें शैतान की युक्ति के बारे में आप समझ सकते हैं। वहाँ शैतान ने राजा के द्वारा एक आज्ञा पत्र दस्तखत करवा दिया, जिसमें कहा गया था कि तीस दिन तक जो कोई राजा को छोड़ किसी और मनुष्य या देवता से विनती करे, वह सिंहों के मांद में डाल दिया जाएगा। यहाँ पर हम शैतान की असलियत जान सकते हैं, जो कभी नहीं चाहता कि कोई भी जीवित परमेश्वर से विनती करे, और जो कोई विनती या प्रार्थना करने की कोशिश करता है तो वो उन्हें किसी भी रीति से प्रार्थना से दूर लेने का प्रयास करता है, जैसे कि प्रार्थना करने से बहाना, प्रार्थना करने से आलस आदि मार्ग का भी इस्तेमाल करता है। क्योंकि एक बार जब आप प्रार्थना करने के लिए तैयार हो जाते हैं तो आप अजय हो जाते हैं। अगर एक बार जब आप प्रार्थना जीवन विकसित कर लेते हैं तो आप विजयता हैं, क्योंकि प्रार्थना के द्वारा आप बड़े पहाड़ भी हिला सकते हैं। दूसरा है आपका मूल पाप। परमेश्वर से भागना मानव स्वभाव में रहा है। यदि आप आदम हवा को याद करें तो जब उन्होंने पाप किया था तो वह परमेश्वर की नजरों से छिप गए थे। परमेश्वर के पास जाने के बजाय वे उनके पास से दूर हो गए और वे कुछ झाड़ियों में छिप गए थे। और वैसे ही ठीक काम हम भी कर रहे हैं। जॉन बिनियन ने कहा, प्रार्थना मनुष्य को पाप से दूर कर देगी, क्योंकि पाप मनुष्य को प्रार्थना से दूर रहने के लिए लुभाएगा। जरा सोचिए प्रियो, जब हम किसी भी क्षेत्र में असफलता मिलती है तो हमारे पास परमेश्वर के साथ समय बिताने की संभावना कम हो जाती है।
यह आम तौर पर हमारी ओर से होती है, परमेश्वर की ओर से नहीं। हम उसके पास जाने के लिए दोषी और अयोग्य महसूस करते हैं, इसलिए हमें अपने आप को सही स्थान में रखना चाहिए और असफल होने पर तुरंत परमेश्वर के साथ रहकर ही बातों को ठीक करनी चाहिए। प्रियो, अगला कारण है कि हम प्रार्थना नहीं कर पाते, वो है हमारा आलसी होना। प्रार्थना अक्सर श्रम साध्य होता है। इफ्रास के बारे में कहा गया था कि वह प्रार्थनाओं में तुम्हारे लिए सदा परिश्रम करता है। अगर हम प्रार्थना कर रहे हैं तो प्रार्थना प्रयास और परिश्रम करती है। पौलुस ने रोमियो से अनुरोध किया, और हे भाइयों, मैं यीशु मसीह का जो हमारा प्रभु है और पवित्र आत्मा के प्रेम का स्मरण दिलाकर तुमसे विनती करता हूँ कि मेरे लिए परमेश्वर से प्रार्थना करने में मेरे साथ मिलकर लौलीन रहो। रोमियो पंद्रह का तीस। हमें परमेश्वर से प्रार्थना में लौलीन रहना चाहिए। इसलिए हमारी प्रार्थना की कमी अक्सर आलस्य का परिणाम है। हमें प्रोत्साहित किया जाता है प्रयत्न करने में आलसी ना हो, आत्मिक उन्माद में भरे रहो, प्रभु की सेवा करते रहो। रोमियो बारह का ग्यारह। कि तुम आलसी ना हो परंतु उनके अनुयायी बनो जो विश्वास और धीरज के द्वारा प्रतिज्ञाओं के वारिस होते हैं। प्रार्थना विचार, एकाग्रता, प्रयास, संकल्प और दृढ़ता की मांग करती है। यशायाह ने पुकारा, कोई भी तुझसे प्रार्थना नहीं करता, ना कोई तुझसे सहायता लेने की चौकसी करता है कि तुझसे लिपटा रहे। प्रियो, आइए हम प्रार्थना में उत्साहपूर्वक परिश्रम करते हुए ईश्वर को थामने के लिए खुद को उभारे। चौथा कारण है कि हम प्रार्थना को प्राथमिकता नहीं देते। हमारे पास प्रार्थना करने के लिए स्पष्ट रूप से समय नहीं होता। हम प्रार्थना करने के लिए समय नहीं निकाल पाते। प्रार्थना पर अन्य बातों को प्राथमिकता दी जाती है। यह मूर्ति पूजा का प्रमाण है। हमें पहले उसके राज्य और उसके धार्मिकता की खोज करनी है। मार्टिन लूथर ने कहा, मेरे पास करने के लिए इतना कुछ है कि मुझे पहले तीन घंटे प्रार्थना में बिताना होगा। अंतिम कारण है कि हम हतोत्साहित हो गए हैं। यीशु ने कहा, मनुष्य को सदैव प्रार्थना करनी चाहिए और निराश ना हो। लुका अठारह का एक। जब हम अपनी प्रार्थनाओं का तुरंत परिणाम नहीं देखते हैं तो हम अक्सर निराश हो जाते हैं और हार मान लेते हैं। यीशु हमें एक विधवा का दृष्टांत सिखाते हैं जो एक अन्यायी न्यायी के पास मदद मांगने जाती है। ऐसा लगता है कि वो न्यायी उसकी बात को नज़रअंदाज कर देता है और उससे सुनने से इनकार कर देता है।
वह उसके इनकार से निडर है और लगातार उसके अनुरोध के साथ उसके पास जाना जारी रखती है, जब तक कि वह ये नहीं कहता, हालांकि मैं ईश्वर से नहीं डरता और ना ही मनुष्य की परवाह करता हूँ, फिर भी ये विधवा मुझे परेशान करती है, इसलिए मैं उसका बदला लूंगा। ऐसा ना हो कि उसके लगातार आने से वह मुझे थका दे। यीशु ने आगे कहा, सुनो कि अन्यायी न्यायी ने क्या कहा, और क्या परमेश्वर अपने चुनो हुओं के लिए प्रतिक्रिया ना करेगा जो दिन रात उसकी दुहाई देता है, यद्यपि यह उसके साथ बहुत धीरज धरता है। मैं तुमसे कहता हूँ कि वह शीघ्र ही उसका बदला लेगा। तो भी जब मनुष्य का पुत्र आएगा तो क्या वह सचमुच पृथ्वी पर विश्वास पाएगा? इस दृष्टांत में यीशु हमें चुनौती दे रहे हैं कि हम कभी हार ना माने। यद्यपि हमारी प्रार्थना का उत्तर देर से आता है और तुरंत नहीं आता, हमें परमेश्वर की खोज तब तक जारी रखनी है जब तक कि हम अपनी इच्छित परिणाम नहीं देख लेते। प्रियो, ये थे पांच कारण जो हमें प्रार्थना से दूर ले जाते हैं। मुझे अब तक सुनने के लिए धन्यवाद। अगली वीडियो के साथ हम फिर मिलेंगे, तब तक देखते रहिए Masih Network चैनल। अगर कोई नई व्यूअर हमें पहली बार देख रहे हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं ताकि जब कभी हम अपना नए वीडियो डालें तो आप लोगों को उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। आप सबको जय मसीह, गॉड ब्लेस।